नव प्रभात की बेला लाए फिर से नई उमंग, परमात्म रंग संग यहाँ सजेंगे जीवन के सब रंग, सब रंग, सब रंग।
नमस्कार, सुप्रभात। स्वागत सबरंग कार्यक्रम में आप सभी प्यारे प्यारे दर्शकों का। मित्रों, आज 1 मई है, जिसे अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस, श्रमिक दिवस या मई दिवस के रूप में मनाया जाता है। 1 मई 1886 को अमेरिका में एक आंदोलन हुआ, मजदूरों ने किया। 15-15 घंटे उनसे काम कराया जाता था, शोषण किया जाता था। इसके खिलाफ ये आंदोलन और जल्द ही सारे विश्व में ये फैल गया। तब से लेकर के 1 मई को मजदूर दिवस के रूप में, श्रमिकों के दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस रूप में कि वो जो कर रहे हैं वो समाज के विकास के लिए कितना आवश्यक है। हम सब समझ सकते हैं, जान सकते हैं कि श्रमिक वर्ग ना हो तो फिर समाज का क्या होगा। उनके श्रम को सम्मान देने के लिए, उन्हें सम्मान देने के लिए आज का ये दिवस। लेकिन केवल आज नहीं, लेकिन हर दिन श्रम को नमन करते हुए हम जिंदगी में आगे बढ़ें। चाहे कोई छोटा है या बड़ा है, लेकिन हर एक अपने स्थान में बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। हम भी तो श्रमिक ही हैं ना, हम भी श्रम करते हैं अपने ध्येय को प्राप्त करने के लिए। तो हम सब अपने ध्येय की ओर बहुत ही तत्परतापूर्वक आगे बढ़ें और श्रम को नमन करते हुए जीवन में सफलता का स्वाद चखते चलें। इस सुंदर भाव के साथ आज के सुवाक्य की ओर चलते हैं।
हीन भावना जो है हमारे जीवन के अंदर बहुत ही एक ऐसी कमी है जो हमें दूसरी राह पर ले जाती है। जीवन के अंदर हम अच्छे कार्य करते चले जाएं, लोग हमारी तारीफ करें ना करें, लेकिन हम अपने जीवन के अंदर अच्छे कार्य को करते रहने के लिए दृढ़ संकल्प रहें, प्रतिबद्ध रहें। हीन भावना व्यर्थ सोच से भी आती है, या दूसरी बात आती है जब हम कंपेयर करने लगते हैं अपने आप को दूसरों के साथ कि वो व्यक्ति मेरे से अधिक अच्छा कर रहा है या उसमें ज़्यादा क्वालिटीज़ हैं। लेकिन अगर हम ये देखना शुरू करते हैं कि नहीं, मेरे अंदर भी ईश्वर ने बहुत सी क्वालिटीज़ दी हैं, चाहे वो हम कहें शांति है, प्रेम है, अपने भीतर की कई क्वालिटीज़ को जब हम पहचानने लगते हैं तो खुद को हम बहुत ऊंचा, श्रेष्ठ, हाई सेल्फ एस्टीम पहचानने लगते हैं। और ये प्रतिदिन हमें करने की आवश्यकता है, जिसके लिए ये सुवाक्य को अगर हम सुबह उठकर दोहराएं कि मैं एक श्रेष्ठ आत्मा हूँ, मेरा जीवन जो है वो श्रेष्ठ कार्यों के लिए है। अगर इतना मात्र भी हम अपने मन के अंदर दोहराते हैं तो हीन भावना से न केवल हम दूर रह पाते हैं, लेकिन हम दूसरे लोगों को भी हीन भावना से दूर रखते हैं।
यदि हम जीवन में सकारात्मक हैं तो हम अपने आप को उस बुलंदी पर ले जा सकते हैं जहां हम पहुंचना चाहते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल हमारे सामने हैं। अपने देश की बात करें तो अमिताभ बच्चन जी हों, धीरू भाई अंबानी हों, रजनीकांत जी हों, या ऐसे अनेक जिन्होंने अपने आप को बिल्कुल ही नीचे से, फर्श से अर्श तक पहुंचाया है। तो हमें श्रम करते हुए सफलता की ओर बढ़ते चलना है। और इसके साथ चलते हैं अपने अगले सेगमेंट आपकी सेहत आपके हाथ की ओर, और आज बात करते हैं फूड पॉइजनिंग की। मित्रों, भोजन अमृत भी है तो कई बार जहर भी बन जाता है। कैसे, आइए सुनते हैं।
फूड पॉइजनिंग, भोजन में कई बार ऐसी चीज़ें चली जाती हैं जो कि हमारे शरीर को नुकसान करती हैं और हमें जानलेवा भी साबित हो सकती हैं। और स्पेशली आप जो भोजन जैसे हम कई बार खुले में रख देते हैं गर्मियों में, तो उसमें कीटाणु उगते हैं, बैक्टीरिया फंगस उग सकती है और वो हमारे आंतों को ख़राब कर सकती है और उसमें फिर हमें डायरिया हो जाता है, लूज मोशंस हो जाते हैं, वॉमिटिंग भी होती है और उससे हमें बॉडी का बहुत सारा पानी लॉस हो जाता है और वो एक ख़तरनाक भी हो सकता है दोस्तों। तो ये ध्यान रखना है कि हमें फूड को या तो फ्रेश बनाएं, फ्रेश खाएं। इवन जो हम वेजिटेबल्स बाजार से लेके आते हैं, सब्जियां लेकर के आते हैं, फल लेकर के आते हैं, उन पे भी बहुत सारे बैक्टीरिया और वायरसेस लगे होते हैं। तो आप ध्यान रखें जब भी आप उनको यूज़ करें तो उनको प्रॉपर ढंग से पहले धोएं, अच्छे से धोएं और धोने के बाद स्पेशली चूँकि जितने भी इंसेक्टिसाइड यूज़ करते हैं वो भी पॉइजन होते हैं और वो भी कई बार अगर हम बिना धोए कोई चीज़ को, स्पेशली कोई भी हम सब्जी है या कोई फल है और ऐसे ही हम उसको खा लेते हैं, वो गलत है दोस्तों। आप अच्छे से उनको धोएं, हो सके तो हल्का गर्म पानी से धोएं और धोने के 2, 3, 4 बार धोएं और पानी में आधा घंटा भीगने भी दें ताकि वो टॉक्सिन्स जो हैं, जो उसके इंसेक्टिसाइड्स हैं वो सारे वाटर सॉल्युबल होते निकल जाते हैं। और फिर अच्छे से एक साफ टॉवल से वॉश कर लें और साफ टॉवल से उसे पोंछ लें अच्छे से। और फिर उसको अगर आपको फिर भी डर लगता है तो या तो छिलके के साथ, वैसे हमेशा कोई भी फल या सब्जी छिलके के साथ खाएं तो बहुत अच्छा होता है, नहीं तो फिर भी अगर आए तो आप छिलका उतार दें और प्रॉपरली उसको बनाएं। और फिर उसके बाद प्रॉपर स्टोरेज उसकी बहुत आवश्यक है। अगर आप बेस्ट तो है कि फ्रेश बनाएं, फ्रेश खाएं, अगर आप फूड पॉइजनिंग से बचना चाहते हैं। इवन जो गेहूँ होता है, गेहूँ आप पिसवाते हैं, चना पिसवाते हैं, तो उसमें भी ध्यान रखना होता है कि उसमें भी इंसेक्टिसाइड्स होते हैं। उसको थोड़ा सा मतलब आप जब भी उसको यूज़ करने से पिसवाते हैं तो पहले उसको थोड़ा धूप लग जाए, हवा लग जाए, या धो करके भी आप पिसवा सकते हैं, तो सुखा कर फिर पिसवा सकते हैं, और उसमें कोई गंदगी ना हो चेक करें। तो अगर आप सब थोड़ी सी बातों का ध्यान, प्लस अपनी हाइजीन, अपनी हैंड हाइजीन अच्छी रखें, हाथों को प्रॉपर ढंग से धोएं। टेक्निक होती है हाथों को धोने की, प्रॉपर ढंग से कम 20 सेकंड साबुन आपके हाथों पे लगा रहे ताकि कोई बैक्टीरिया वायरस है उसकी वो मर जाता है। तो आप जब भी खाना खाने बैठें तो प्रॉपर ढंग से हाथों को धोएं और जो भोजन बनाएं उसको भी प्रॉपर ढंग से बनाएं और कवर रखें, और अगर आपको उसको फ्रेश बनाएं, फ्रेश खाएं, तो आप कोई फूड पॉइजनिंग से आप बचेंगे और स्वस्थ जीवन बिता सकेंगे। ओम शांति।
मित्रों, सफलता की नींव में श्रम भी है तो सुंदर विचार भी हैं, और ये सुंदर विचार हमें मिलते हैं अच्छे लोगों के संग से। brahma kumaris एक ऐसा ही संगठन जो सबको अच्छे विचार देता है और साथ ही आगे बढ़ने के लिए प्रेरित भी करता है। यहाँ खास जन हो या आम जन, आकर प्रेरित जरूर होते हैं। और ऐसे ही विशिष्ट जन की बातें विशेष में हम विशेष अतिथियों के अनुभव प्रतिदिन सुनते हैं, जिन्होंने इस कैंपस में आकर, जिन्होंने इस संगठन में आकर अपने आप को भी प्रेरित अनुभव किया और साथ ही साथ उनके जीवन से अनेकानेक लोग भी प्रेरित और प्रभावित होते हैं। आज हमारे साथ हैं साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की मशहूर अदाकारा लक्ष्मी गोपाल स्वामी जी, जो भरतनाट्यम की प्रसिद्ध नृत्यांगना भी हैं। आइए मिलते हैं।
मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि सबको मैं सिस्टर ब्रदर बोल रही हूँ। इनिशियली जब brahma kumaris मेरे साथ ऐसे बात कर रहे थे, सिस्टर लक्ष्मी सिस्टर, तो मैं अरे ये थोड़ा सुपरफिशियल लग रहा है, ओके या सिस्टर सिस्टर, मगर एक्चुअली इधर मैं एक्सपीरियंस कर रही हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि एंड ऑल्सो क्योंकि एक ट्रस्ट जुड़ता है, सब एक गोल पर है कि हमारा सेल्फ पर वर्क करना।
जी सर।
सो और कुछ किसी को और कुछ फायदा लेने देना कुछ नहीं है इधर। So I think अब मॉडर्न डे में क्या हुआ है, most stressful is having easy relationships, है ना। हमको किसको विश्वास कर सकते हैं, के साथ कैसे बात कर सकते हैं, ये बिल्कुल हम सबको कंफ्यूजन है। एंड ये तो क्या होगा, here you can be free and it is so energizing, and with this meditation and all that.
कंफ्यूजन होती है।
And the other thing is, जब हम किसी काम प्यार से करते हैं, जो भी काम हो, अभी एक्चुअली मेरा भैया ही first got into Brahma Kumari meditation और उसके साथ उसके बाद मैं ये कोर्स जस्ट अभी बोल रहा था कि देखो वो क्लीनर लेडी झाड़ू पोछा कर रही थी, कितने अच्छे से कर रही थी इधर बेंड करके। So this is the spirit of true love और सेवा भावना।
सेवा भाव।
अगर हमारा काम हम ये स्पिरिट में करते तो ये वर्ल्ड कितना सुंदर होगा। ये brahma kumaris का ये आइडियोलॉजी मुझे बहुत पसंद है, बहुत कन्विक्शन है, क्योंकि अल्टीमेटली किसी पर रिस्ट्रिक्शन नहीं है। When I see here only goal है आपका सोल देखना, सोल कॉन्शियसनेस पर अवेयरनेस होना चाहिए। आप ये कपड़े पहनो, आप ये पूजा करो, आप उधर जाओ, आप कंफर्टेबल है तो कीजिए। एज एन आउटसाइडर मैं बोल रही हूँ, फर्स्ट टाइम आ रही हूँ, कोई हायरार्की, कोई डोमिनेंस ये नहीं है, सब जुड़ के एक साथ एक कॉज को काम कर रहे हैं।
जुड़ के एक साथ काम कर रहे।
और मैं ये भी बोल सकती हूँ इधर का भोजन बहुत अच्छा है। मैं हर मील ओवर ईट कर रही हूँ। इधर उपचार करने का रीति है या खाना है, I am enjoying every aspect.
अच्छा।
सुंदर अनुभव जो हम सबको प्रेरित करने वाला था। सचमुच मित्रों, जिस संग की मैं बात कर रहा था बहुत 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 महत्वपूर्ण है, क्योंकि कहा जाता है कि पानी की एक बूंद यदि वो सीप में गिरती है तो मोती बन जाती है, सागर में गिरती है तो उसका अस्तित्व समाप्त हो जाता है, सांप के मुख में गिरती है तो वो जहर का रूप धारण कर लेती है। बूंद वही है, लेकिन अलग-अलग लोगों के संगत में आने से उसका रूप, उसका व्यवहार, उसका अस्तित्व जो है, पहचान जो है, वो परिवर्तित हो जाता है। और जब हम कुछ अच्छे लोगों के संपर्क में आते हैं तो सचमुच हमारी भी आदतों में, संस्कारों में परिवर्तन आने लगता है, विचारों में बदलाव आने लगते हैं, जीवन बदल जाता है। और यही जीवन परिवर्तन का कार्य, यही व्यक्ति को श्रेष्ठता की ओर ले चलने का कार्य brahma kumaris कर रही हैं। और उनके इस कार्य को, सेवा कार्य को हम प्रतिदिन देखते हैं पीस न्यूज़ हाइलाइट्स में। आइए देखते हैं।
गुरु तेग बहादुर सिंह जी के 400वें जन्म दिवस को पानीपत के 13 और 17 सेक्टर में बड़ी धूमधाम से मनाया गया। इस कार्यक्रम में हरियाणा, पंजाब एवं दिल्ली के लाखों लोगों ने भाग लिया। यह कार्यक्रम हरियाणा सरकार द्वारा आयोजित किया गया था। उत्सव की शोभा बढ़ाने के लिए आध्यात्मिक विभूति आनंद मूर्ति गुरु माँ, महामंडलेश्वर स्वामी ज्ञानानंद, राजयोगिनी सरला बहन जी, राजयोगी bk Bharat Bhushan एवं अन्य आध्यात्मिक विभूतियों को मंच पर स्थान देकर सम्मानित किया गया।
इस जन्म उत्सव पर हरियाणा के मुख्यमंत्री भ्राता मनोहर लाल खट्टर, उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला, पूर्व मुख्यमंत्री भ्राता भूपेंद्र हुड्डा एवं कैबिनेट मिनिस्टर भ्राता कंवरपाल जैसे राजनैतिक नेताएं भी शामिल हुए। इस कार्यक्रम में राजयोगिनी सरला दीदी एवं भ्राता भारत भूषण जी ने हरियाणा के मुख्यमंत्री भ्राता मनोहर लाल खट्टर जी समेत सभी महानुभावों को ईश्वरीय सौगात देकर सम्मानित किया।
मित्रों, आज का दिवस विशेष दिवस, श्रम दिवस है। हम सब अपने जीवन में सफलता को पाना चाहते हैं और उसकी नींव में श्रम ही है। हम सब परिश्रम से घबराएं ना, हम सभी श्रमिक हैं, क्योंकि हम सब अपने जीवन के ध्येय को प्राप्त करने के लिए मेहनत करते हैं और यदि मेहनत करेंगे तो निश्चित रूप से हम ध्येय को प्राप्त करेंगे और यदि मेहनत से मुंह छिपाएंगे तो फिर हम सफलता से दूर होते चलेंगे। तो मित्रों, आज के दिवस पर हम सभी कृत संकल्प हो जाएं कि अपने विकास के लिए, समाज और राष्ट्र के विकास के लिए हम दृढ़तापूर्वक श्रम करेंगे, परिश्रम करेंगे, इससे अपने आप को पीछे नहीं हटाएंगे। वास्तव में एक राजा की स्टोरी भी बहुत ही खूबसूरत है, जाते जाते मैं वो भी शेयर करना चाहूँगा। राजा ने घोषणा की कि मेरे राज्य में जिसके हाथ सबसे खूबसूरत होंगे उन्हें मैं इनाम दूंगा। सबने अपने अपने हाथों को श्रृंगारित कर लिया और प्रस्तुत कर दिया, सबको रिजेक्ट कर दिया गया। एक मजदूर का हाथ जो मेहनत कर रहा था, जिसके हाथ में गांठें पड़ी हुई थी, हाथें छिली हुई थी, उस हाथ को सबसे खूबसूरत हाथ घोषित किया गया और उसे पुरस्कृत किया गया। वास्तव में श्रम को ही पुरस्कार प्राप्त होता है। तो आज के इस मजदूर दिवस पर हम संकल्प भी करें कि जो हमारे श्रमिक भाई श्रम कर रहे हैं उनको हम बहुत बहुत सम्मान देंगे, आदर देंगे, उनके अधिकारों के लिए हम भी खड़े होंगे और साथ-साथ हम भी श्रम करते हुए अपने जीवन के ध्येय को प्राप्त करेंगे। तो आप सब आगे से आगे बढ़ें, अपने जीवन के ध्येय को प्राप्त करें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ दीजिए इजाजत। नमस्कार, ओम शांति।
जीवन के सब रंग, सब रंग, सब रंग।